UPPSC RO/ARO का कल जो पेपर हुआ उसमें बहुत सारे लोगों का कहना है कि टफ पेपर था। मैंने पेपर देखा पूरा, पेपर का डिज़ाइन थोड़ा अलग तरीके का था इसलिए टफ लग रहा है और टफ कहा जा सकता है क्योंकि इस पैटर्न से आप वाकिफ़ नहीं थे। आप, आप एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम देने नहीं गए थे। कुल मिलाकर अगर डायरेक्टली बोलूँ तो आप ऐसे प्रश्न एसएससी सीजीएल में देखते हैं, वन लाइनर टाइप के, बेहुदा टाइप के, यूजलेस फैक्ट्स। तो इसको आप बेहुदा पेपर कह सकते हैं, टफ मत कहिए। टफ करना आपकी पढ़ाई की तौहीन होगी, आपने इतना जो अध्ययन किया उसकी तौहीन होगी। तो सेट पैटर्न पे एग्ज़ाम होते थे, अभी इन्होंने कूड़े की तरह जो फैक्ट्स पड़े रहते थे इधर उधर उसको उठा कर दे दिया। बहुत सारी चीज़ें बहुत आसान थी, अगर आपने मुख्य परीक्षा की तैयारी की है तो फिर आसान थी। जैसे आपको ये पता चल जाएगा, भले सन याद करना ज़रूरी नहीं है, आप कह रहे हैं ना डेट कौन इतना याद रखे, डेट मत याद रखिए, घटनाओं को याद रखिए। जब घटनाएं आप पढ़ते हैं कि आपको ये पता रहता है कि जो, अ, आपकी असहयोग आंदोलन कब हुआ, खिलाफत आंदोलन कब हुआ, सत्याग्रह जितने भी हुए कब क्या कौन सा सत्याग्रह हुआ, कब कौन सा, जैसे सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ, सब मालूम रहता है। तो डेट्स भी याद रहती हैं उसी के साथ साथ। तो जब आप समग्रता में सारी चीज़ें पढ़ते हैं तो आपको सब कुछ याद रहता है। फिर आप फैक्ट की तरफ आते हो तब आपको फैक्ट वो याद रहते हैं। क्यों? क्योंकि आपके दिमाग में वो सारी घटनाएँ घूमती हैं। इसीलिए मैंने कहा है कि प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा की तैयारी एक साथ करनी चाहिए, ठीक है, ताकि आपका उस तरह से दिमाग विकसित हो कि प्रीलिम्स में आप जब पढ़ें इस तरह के फैक्ट तो आपके दिमाग में डेट्स ना आए बल्कि वो घटनाएं आएँ, जो घटनाएँ, जिन घटनाओं का क्रम पूछा गया है उनकी डेट्स ना आए, बस ये आए कि हाँ इसके बाद ये हुआ, इसके बाद ये हुआ था, इसके बाद ये हुआ था ना। तो इस तरह से, आप जब पढ़ेंगे व्यवस्थित तरीके से तो आपका सब सही होगा, हो जाएगा। नहीं तो जहाँ तक फैक्ट की बात है तो फैक्ट सारे लूसेंट से ही आपके मिल जाएंगे। जो मैंने एक दो बुक बताई थी सॉल्व वाली, उसमें ही मिल जाएंगे आपको, घटना चक्र में ही मिल जाएंगे बहुत सारे फैक्ट्स। लेकिन हाँ, उस रूप में नहीं मिलेंगे जिस रूप में आपने कल पेपर को देखा था, इसीलिए आपको थोड़ा सा टफ लगा और इसीलिए टफ कहा जा सकता है पेपर, ठीक है। पीसीएस की तुलना में एकदम अलग था और इसलिए अब रही कट ऑफ की बात, कट ऑफ क्या बताया जाए जब इतनी नकल हो रही है तो। ये बात किसी से छिपी नहीं है, कल खुल के नकल हुई है, बहुत सारे सेंटर्स पे नकल कराई गई है सामूहिक रूप से, संस्थागत रूप से, मतलब कि उसमें पूरा सेंटर इन्वॉल्व था और तीन तीन चार चार के ग्रुप में लोगों ने इन्विजिलेटर्स के रूप में आकर के, अ, नकल करवाई इंटरनेट के माध्यम से, और पकड़े जाने पर जब छात्रों ने विरोध किया तो वो छलांग मार करके चोरों की तरह भाग गए। उस पर कुछ हुआ नहीं, पुलिस आई और प्रक्रिया को पूरी तरह से, अ, अपने हाथ में लेते हुए, चूँकि पहले से सब कुछ मिले हुए थे, मिली भगत थी, और उसके बाद सब मैनेज कर लिया गया। ऐसा ही आगरा से लेकर लखनऊ से लेकर सहारनपुर से लेकर के आपके बनारस तक के सेंटर पे यही सब हुआ है। तो उन सबसे अगर बचेंगे तो फिर आपका हो जाएगा। आंसर की आने दीजिए, दो तीन दिन में आयोग की आंसर की आ जाएगी। तीन चार प्रश्न डिफर करते हैं हर किसी से। अभी जो आंसर की घूम रही हैं नेट पे, उसको मत देखिएगा, नहीं फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, बहुत गलत गलत लोग बता रहे हैं। जो प्रश्न गूगल पे सर्च करके आपके सही हो जाएंगे वो भी वो गलत बता रहे हैं। इसलिए मैं तो आपको सलाह दूंगा कि आप आयोग की आंसर की आएगी दो तीन दिन बाद, उसको देखिएगा, उसमें कोई डाउट होगा तो उसको उठाइएगा, प्रश्न करिएगा, फिर आयोग उसका रिवाइज आंसर की तो देनी नहीं है ना तो कटाफ देनी है, लेकिन इतना तो आपके हाथ में है, इतना आप कर सकते हैं। तो पेपर के स्तर से निपटने का एक ही तरीका है बाबू कि करंट अफेयर्स तो चलिए कर नहीं पूछा, इसका मतलब ये नहीं कल नहीं पूछा तो आगे नहीं पूछेगा। वो प्रश्नों की संख्या पच्चीस तीस रहती थी, कल प्रश्नों की संख्या बहुत ही कम थी, ठीक है। यूपी स्पेशल कुछ ज़्यादा थे और उसमें भी पता नहीं कहाँ कहाँ से प्रश्न उठाया था। खैर वो, लेकिन मैक्सिमम प्रश्न आप कर सकते थे ईजिली। उसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप मुख्य परीक्षा से रूबरू हों, फाउंडेशन कोर्सेज करें, ताकि आपको बेसिक से लेकर मुख्य परीक्षा और फिर प्रीलिम्स, यही आपका वो होना चाहिए कि आप वर्ष भर जब तैयारी करते हैं, अभी जब 2022 की आप तैयारी शुरू कर रहे हैं तो आपको आठ तारीख से हमारा फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है, प्रीलिम्स का ही बैच स्टार्ट होगा, क्रैश कोर्स नहीं, बैच मतलब जिसमें आपको इसी तरह से गूढ़ जो जानकारियाँ होंगी उससे संबंधित गूढ़ जितनी भी जुड़ी जानकारियाँ वो भी दी जाएंगी। मुख्य परीक्षा की तैयारी अभी से शुरू करिए क्लासेस, तो उससे क्या होगा कि आप तब गहरी समझ बैठा पाओगे, तब किसी भी परीक्षा में आप बैठोगे तो आपको फैक्ट्स डराएंगे नहीं। नहीं तो मैंने मैंने तो कहा है कि आप डेली लूसेंट पढ़िए, ट्रिकी ढंग से पढ़िएगा तो लूसेंट भी आपका काम कर देगी, उससे भी आप पास हो जाओगे। तो फैक्ट्स से डरने की ज़रूरत नहीं है, ये कहीं आसमान से खोज कर नहीं लाए गए हैं। आप किसी भी फैक्चुअल बुक को उठा लीजिए, वहाँ पे आपको मिल जाएंगे सारे फैक्ट्स, ठीक है। इसलिए ये कोई दावा करे कि हमारे यहाँ से ही सब आए, यहाँ से आए, हर जगह से आए हैं, उसको आप एक बार देखिए तो आप लोगों की बातों पर मत जाइए, आप स्वयं देखिए कि आपके पास जो किताब है क्या उसमें से आया है कि नहीं। बिल्कुल आया है, वहीं से आया है सारे। लेकिन चूंकि आप घटना चक्र लगा रहे थे, चूंकि आप पीवाईक्यू पे ही निर्भर थे पूरी तरीके से, उसी डिज़ाइन पे, जिस तरह से डिज़ाइन अभी तक प्रश्न होते थे उसी पे निर्भर थे, इसलिए प्रश्न ज़्यादा गलत हुए, प्रश्न आपको ज़्यादा ट्रिकी लगे, ज़्यादा टफ लगे, और कोई कारण नहीं है। बाकी वो सारी चीज़ें जो भी प्रश्न पूछे गए, ऐसा नहीं आप परिचित नहीं थे उनसे, परिचित थे। काफ़ी प्रश्न ऐसे थे, मैं मानता हूँ, मैंने कहा कि कूड़े में फेंके रहते थे, उनको कोई पूछता भी नहीं था, कोई भी आयोग नहीं पूछता है, इन्होंने पूछा है इस बार, उनको महत्व दिया है। लेकिन ऐसा नहीं कि वो है नहीं कहीं पे, उनकी मौजूदगी है।
उनकी मौजूदगी है, लेकिन उनको आप छोड़ कर चले जाते हो, आगे बढ़ जाते हो कि ये यूजलेस में आ जाते हैं। लेकिन इस बार उनको भी तवज्जो दी गई है, तो आगे से ध्यान रखिएगा कि आगे से उन फैक्ट्स को भी आपको ध्यान में रखना है, सारे फैक्ट्स पढ़ने हैं उसी तरीके से। समय काफ़ी आपके पास, तो आने दीजिए आंसर की दो तीन चार दिन, फिर चर्चा करते हैं इस पर, ठीक है। और ऐसा भी नहीं है कि अब वन लाइनर से ही आएंगे प्रश्न आगे जो है इस बार जैसे आए। पेपर का कोई अब सेट पैटर्न नहीं है, ये बात आप समझ लीजिए, इसलिए आपको समग्रता में ही अध्ययन करना होगा। प्रीलिम्स की तैयारी करने से कुछ होगा नहीं, मुख्य परीक्षा की तैयारी साथ साथ करनी होगी, ठीक है। तो इसलिए जो है आप ऐसी तैयारी चुनिए कि जो आपकी समग्रता में सब कुछ मदद कर पाए, सिर्फ ऐसा नहीं कि बहुत आपको मझदार में छोड़ दे। प्रीलिम्स निकाल भी लिया तो मुख्य परीक्षा की तैयारी नहीं तो क्या करेंगे। आरओ की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, पीसीएस मेंस की बात कर रहा हूँ, क्योंकि आप आरओ ही तो देते नहीं हो, मेंस पीसीएस भी देते हो, इसलिए दोनों का अध्ययन साथ साथ करिए, तभी आपकी नैया पार लगेगी, अच्छे से अंत तक पहुंच पाएंगे, किनारे तक, ठीक है। और आठ तारीख से फाउंडेशन बैच, मुख्य परीक्षा बैच, बीपीएससी प्रीलिम्स और यूपीपीसीएस मुख्य परीक्षा, RO/ARO मुख्य परीक्षा, ये स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। इंग्लिश माध्यम के लिए अलग से एथिक्स, इंग्लिश जो माध्यम के स्टूडेंट हैं, इंग्लिश मीडियम के एथिक्स की और एसे की, सॉरी हिस्ट्री की, हिस्ट्री ऑप्शनल की, ये आंसर राइटिंग और एथिक्स की पूरी, पूरा क्रैश कोर्स फोर्थ पेपर का इंग्लिश माध्यम में, तो अगर करना होगा तो आप लोग संपर्क कर सकते हैं। हालांकि उसके लिए अलग से वीडियो हम बनाएंगे और बाकी मुख्य परीक्षा के लिए अलग से वीडियो डिस्कस करेंगे। आपको जो कहना हो कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, लेकिन व्यवस्था को आप देख लीजिए, अगर व्यवस्था से उसकी बुराइयों से बच पाएंगे, कितना उन्होंने प्रभावित किया है, क्योंकि आपकी सीटें बहुत कम हैं। अगर इस तरह से आगरा से लेकर लखनऊ से बनारस कई ऐसे सेंटर गांव देहात में भेजे होंगे जिसके बारे में पता भी नहीं होगा, छात्रों को बेवकूफ़ इस तरह बना दिया गया होगा, भगा दिया गया होगा, या विरोध कर, एक छात्र कभी-कभी होता है कि वो उठ खड़ा होता है, कोई साथ नहीं देता है तो फिर उस वो भी बैठ जाता है डर से कि कहीं ऐसा ना हो कि हम डिबार हो जाएं या कुछ एक्शन हो जाए। इस तरह के भी चीज़ें रहती हैं। तो इस तरह कितना प्रभावित किया इस व्यवस्था ने इस पेपर को, इस बात पर निर्भर करेगा आपका सिलेक्शन, न कि Cut Off पे। Cut Off तो आप देख रहे हैं कि किस तरह से जा रही है, आयोग बता भी नहीं रहा है। तो फिलहाल वेट करते हैं आंसर की, फिर आगे बात करते हैं प्रीलिम्स के बारे में। बाकी मुख्य परीक्षा की क्लासेज आनी स्टार्ट हो जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।